इचार सहेवजाद वह गुरुजी का खालसा वह गुरुजी की फते आवाज 683 683 पन्नेते देखिए गुरु साथ की कह रहे हैं तनासरी महला पंजबा कर बारा एक्योंकार सत्गुरु परसाद बंदना हर बंदना गुण गावख गोपाल राये रहाओ मैं हर टाइम ते उस परमात्मानों नमशकार कर दा हां और हर टाइम उते उधे गुण गाने चाहिए दे हां वड़े पाग पेटे गुर्देवा कोट पराध मिटे हर सेवा वड़े पाग पागा दा मतलब एथे असी किस्मत नहीं लेना है क्योंकि किस्मत दा जो मीनिंग है कि ए लाटरी सिस्टम है वो साड़े गुरू साब दे कए उनसार केते नहीं है पाग ता ही साड़े जाग दे हम जदो असी अच्छे कोई काम कर दे हम अपने पिछले जनमा दे या ऐस जनम दे पिछले पल दे भी करम जड़े ने ओवी जे असी अच्छे कर दे हम ते ओदे नाल साड़े मत्थे दोत्ते साड़े पाग लिखे जान दे हम साड़े कीते दे साब नाली साड़े बीजे दे साब नाली ओवी सानों मिल दा है वड़े पाग पेटे गुर्देवा कोट पराध मिटे हर सेवा साड़ी जदों मत्थे दोते लिख्या हुया पाग आन्दा है ते असी गुरु नाल साड़ी मुलाका थुन्दी है वो मिल पैन्दा है सानू ते उदे मिलन दे नाल जदों वो सानू समझानदा है ते साड़े कुरोडा ही जड़े अपराद ने ओ दी सेवा और वही गुरू दी सेवा करके साड़े अपराद खतम हो जानदे है चरन कमल जाका मन रापए सोग अगन तिस जनना ब्यापए जिदे भी मान दे विच उस परमात्मा दे ले प्यार परमात्मा दे चरन कमला मर्ग चरना ले प्यार उगड़ जानदा है उस दे अंदर कोई भी किसी टाइम ते दुख या त्रिशना दी अग उन्नों नहीं परशान कर दी है सागर तरया साधू संगे निर्पो नाम जपह हर रंगे ओ जड़ा फिर जन है इनसान है ओ हर टाइम दे उत्ते वही गुरुदा निडर होके नाम जपदा रेंदा है ओ दे रंग वेची रेंदा है और जड़ा संसार सागर है उन्नों ओ गुरुदेनाल पार लंग लेंदा है परतन देख किछ पाप न फेड़े जम जन्दार न आवे नेड़े ओ दूजियां दा कोई तान देखके ओ कोई भी उदे मन देवेच पाप नहीं आंदेने और पैड़े काम नहीं करता है और उन्नों जम दा वे डारह जड़ा है उदे बिलकुल नेड़े नहीं आंदा है त्रिष्ना अगन प्रभआब बुझाई, नानक उद्रे प्रभ सरनाई जिड़ावी, नानक केंदेने, के जिड़ावी प्रभूदे सरनवे च आ जानता है, उन्नों ओ संसार समंदर च रेखके रणंदा है और उदे मन दी तरिशना अग जड़ी है ओप्रभू बुझा जिनता है और ओशात हो जानता है और अनन्द में हो जानता है नेक्स्ट जी तनासरी महला पंजवा जीवना हर जीवना जीवना हर जप साद संग सादू दिनाल गुरू दिनाल मिद के हर टाइम दे खरीदा नाम जप एहुई असली जीवन दा तरिका है त्रिपत पई सच पूजन खाया मन तन रसना नाम ते आया मन दिनाल तन दिनाल और जबान दिनाल मैं उस दा परमातमा दा नाम हर टाइम ते त्यांदा रहना हैं और मैं इस सच आप दिनाल यो परमानेंट जड़ा परमातमा है उदा दिता होया पूजन जल खांदा रहना हैं और मैं त्रिपत रहना हैं मेशा हैं अनिक पुकारी बस्तर उढ़ाए अंदन कीरतन हर गुन गाए जदो मैं दिन रात उस दे हरीदे गुन गांदा रहना हैं वो ऐस तरह लगदा है कि मैं कई किसमादे वस्तर अलग लग कपड़े बदली जा रहे हैं पुशाका बदली जा रहा हूं मिरी मन नू ऐस किसम दी खुशी मिलती है हस्ती रत अस असवारी हरका मारग रिदे नहारी जदों ही मैं अपने हरीदे मारग दे उत्ते दस्यों फे मारग दे उत्ते अपने हरीदे दे विच उस दे उत्ते चलना हूँ ते मनू एंज लगदा है कि जदा मैं हाथियां उत्ते रत्तां दे उत्ते उकरी कोड़ें दियां सुआरियां कर दे हां मैंनु एनना अनन्दांता है मेरे मन्दे विच एह अनन्द ही है मन्दा जिदे करके लगदा है कि मैं कई किसमादे वस्तर पाले हैं और कई किसमादियां तेज स्वारियां में चल ली है एह मन्दा अनन्द ही है मन्तन अंतर चरंते आया हर सुख निधान नानक दास पाया मैं अपने मन और तंदे अंदर ही उस वही गुरू दे चरनानू हर टाइम ते याद करदा रहना हां हर सुख निधान नानक दास पाया नानक कह रहने के जड़ा उपर मातमा दास है सेवक है हर किसम दे सुखा दा खजाना जड़ा है हरीदा ओ पाल अब्दा है तनासरी महला पंजवा गुर के चरन जिय का नस्तारा समुन्द सागर जिन खिन महतारा गुरू दे चरन जड़े ओही तो आड़ी जिन्द जाननू पार लंगा आनवाले हन समुन्द सागर जिन खिन महतारा और जड़ो तुसी गुरू दे चरना दे अपने माने चे वसालन दे हो तो अड़ी जड़े ऐस जिन्दगी दे जड़ा सागर है ओनू तुसी सकिन्टा दे वेची तरके पार नकर जान दे हो रहाओ कोई हुआ करम रत कोई तीरत नाया दसी हर का नाम ते आया कोई मैं देख रहाँ कि करमा दे मिछ बज़ जा हुए और ओही करम ही करी जा रहा है और कोई थाँ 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 ते तीर थाँ उते कुम के ओही नहाई जा रहा है पर मैं ते दास हरीदा जड़ावे हर ताइम थे उदे नाम ते आरहा है मैं होर कुछ इतना तीर था थे जा रहा हुआ ना कोई होर करम ग़ंड reat मैं ते सृफ ते सरफ उदे नाम ते आरहा बंधन काटन हार स्वामी जळनानक सिम्रे अंतर जामी इच्छा स्वामी तर्मातमा है सागे सारे बंधन वो मायादे बंधन सब कुछ कट देंदा है जननानक सिम्रे अंतर جामी मैं थे नानक कहरे ने के मैं थे सिर्फ ते सिर्फ उस हमेशा मिरी मन दी जनन वाला जड़ा अंतर जामी पर मातमा है उसनुही हमेशा याद करदा हाँ मैं तेरे नाल जड़ा प्यार पै गया है एटुटना नहीं चाहीदा और मैं अपना लाइफ स्टाइल सिस्टम अपना रेंड दी मर्याद्धा वो एंजदी ही पुवित्तर बना ली है कि मैं तेरे तों अपनी प्रीत ना तोड़ा कदीवी जिय प्रान मन तनते प्यारा हमे बंध हर देवन हारा मैंनू प्रमात्मा जड़ावे अपनी जिंद तों अपने प्राना तों अपने मन तों और अपने तान तों सारी चीजां तों ज्यादा प्यारा लगबा है वो हुई है जिनने मेरी हमे खतम कर देती है और सब कुछ मनू दे देता है चरन कमल सो लागो ने नानक की बेनंती ए मेरा जड़ा मन है हर टाइम होते उस प्रमात्मा दे सुने चरना देना लही प्यार पाके रंदा है और मेरी बेन्ती भी एह हुई है प्रमात्मा अगे के हे प्रमात्मा मैं नू अपने चरना देनाल प्यार देनाल जोड़ी रख इस तो बाद हुण अगे नौवी पात्षाइदे शबद्धान ए जड़ा संग्रे गुरॉजन साब्दा पंजवी पात्षाइदे जड़ा खत्म होया है उस तो बाद दो चार और फिफ्टी एट अठावन लिखिया होया है अठविंजा लिखिया है दो दा मतलब के पिछल जड़ा ए लास्ट शबद आया है उदे दो तो का हम चार दा मतलब के एस संग्रे देविच जड़ा ए कारबारा देविच असी शबद उचारने हन गाने हन कीरतन करना है उनना दा कारबारा देविच उस संग्रे देविच चार शबद सन और टूटल पंजवी फिफ्टी एट शबद हम एह लॉकिंग सिस्टम जड़ा है और नेक्स्ट नौई पात्षाई दे करन तो बाद और मैं लॉकिंग सिस्टम एनाज़ा थोड़ा विस्थार ना तो अनू दसांगा कि किस तरह अनू लॉकिंग सिस्टम बनाया है तांकि एद इच कोई वी चीज दूसरा जणा वाड़ ना सक्के एक्क्योंकार सत्गुर परसाद तनासरी महला नौवा हो नौवी पात्षाई गुरु तेग बहादर जी दे शबद हम एद जी रहाओ दे तुक है जी काहे रे बन खूजन जाई सर्ब निवासी सदा अले पा तो ही सांग समाई रहाओ हे बन दे तु क्यों जंगलां दे विच परमात्वानों खोजन ले जाना हो कोई जंगलां थोड़ा बैठा है वो हर थांते व्यापक है वो हर थांते अलेप अपना हर थांते जिन्नों कोई वी जित्थे वी है उन्नों कोई वी मायादा पर भाव नहीं पैसकता वो हर थांत व्यापक है, वो तेरे अंदर समाया होया है, तो उन्हों अपने अंदर ही देख, पुहप मद, जो बास बस्त है, मुक्रमः जैसे च्छाई, पुहप, मतलब फुल, बास, खुश्बू, फुल दे अंदर ही खुश्बू हुंदी है, फुल दे अंदर ही खुश्बू वस्दी है, मुक्र मतलब शीशा, मुक्र शीशे दे अंदर ही जड़ा उदे सामने खड़ा हुंदा है, उदा परच्छाई हुंदी है, तैसे ही हर बसे नरंतर, कट ही कोजख, खोजख पाई, एंजे ही जड़ा है, परमातमा है, तेरे अंदर वासरे हा है उन्हों अपने अंदर ही खोज बाहर किते नहीं होएगा उन्हों अंदर ही खोज तू बाहर गुर्दवारे आम अंदरा या जंगला पहाडा विच तन्हों किदरे नहीं मिलेगा तीर था मैं जो तनू किदर नहीं मिलेगा ओ तेरे अंदर ही है तनू अंदर ही खोजना पहेगा अपने बाहर पीतर एको जानह इह गुर ग्यान बताई जन नानक बिन आपाचीने मिटेना परमकी काई मेरे गुरू ने मनू ग्यान दता है कि बाहर और अंदर एको ही वाहे गुरू वासरे है हर थांदे होते और नानक कह रहे ने कि बिना अपने आपनों टटोले हुए बिना अपने आपनों परखे हुए देखे हुए तो आड़ी जड़ी परमदी काई है काई हुन दी है हरा हरा का दे हो concrete जदो पानी आंद़ ते हरी-हरी काई जम जांदी है ते काई दे अंदर काई होण करके पानी अंदर तरती देविच्छ जमीन देविच्छ नहीं समा सकता है एं जे ही ज़दो साठे Already होटτε काई आजन दी है ते सानु साच नहीं पता लगदाया असी जो चूट साधे मान वेच चाल रहा हुंदा है उससे नू ही असी साच समझी जा रहे हुंदे है ते उससे चक्कर देवेच बार तीर थां दो ते कई थामा देवेच उन्हों लबण दी कोशिश कर दे रहने जद कि तो साधे मन देवेच है असी उसकाई नू खतम करना है उसनू खतम करन दा तरीका नानक एहुई दस्तेहन कि तू अपने पीतर देख और अपने मननू ट्टोल ते जो तेरी काई उत्रेगी तो तनू साच जड़ावे अपने आप समझ आ जाएगा तनास्री महला नौवा साधो एह जग परम पुलाना राम नाम का सिमरन छूड़ दिया माया हाथ बिकाना रहाओ गुरू साब दासरे ने कि एह जड़ा जग है दुनिया है अप परमान देविच पुलिया होया पटक रहा है असी राम दा नाम लेना ते सिमरना ते छड़ दिता होया है और माया दे चक्रां दे विच वी हर टाइम दे अपने आपनों असी वेज लिया होया है कि माया दे चक्रां दे विच पुलिया है हाँ रहाओ धी तो क्षीजी है इस तो गे जी मात पता पाई सुत बनता ताक के रस लप्ताना असी सारे दे सारे माँ, प्यो, प्रा, पुत्तर, वुट्टी उनना दे रसा दे वेची असी सारा टाइम ते लिप्टे होया खुबबे होया सारा टाइम असी उनना दे बारे ही सूच दे रहने हाँ जोबन तान प्रभता के मद में अहनिस रहे दिवाना प्रभता ताकत हकूमत असी अपनी जवानी अपना जड़ा साधे कुल तान कठा कीता है और हकूमत दी ताकत दे नश्य देवेची हर टाइम होते असी दिन राप असी एनना चीज़ां देवेची दिवाने होए फिर दे हाँ कि असी ते बहुत कुछ पा ले आ होया है दीन देल सदा दुख पंजन तास्यो मन न लगादा जिड़ा भी दुखियां दे ते दया करन वाला है और सारे साथे दुखा नो खतम करन वाला है उसते नालते असी अपना मन जोड ही ने रहे हैं जन नानक कोटन में किन हूँ गुर्मुक होए पच्छाना नानक कहरे ने कि करूड़ा दे विच में कोई विरला ही है जो गुरू दे मुखवल उदी गल सुन के उदे दे चल के ए रियालिटी नो पच्छान लेंदा है करूड़ा में कोई विरला ही है तनास्री मखला नौवा तिह जोगी को जुगत न जानो लोब मुह माया मम्ता फुन जिह कट महें पच्छानो तिह जोगी को जुगत न जानो लोब मुह माया मम्ता फुन जिह कट महें पच्छानो जिदे वी अंदर असी सोचने जोगी है जिदे भी अंदर लूब, लालच मुह, माया हर किसम दा मुह, माया दा लालच मम्ता, मम्ता दे चक्रा दे जड़ा फस्या है जड़े मन दे अंदर ऐस सारियां चीजा पैयां उन्याहन ओ तिह जोगी को जुगत न जानो ओ जोगी नहीं है वो असली तरीका हाले तक पुछान नहीं पाया है एरहाओ दी तो क्याजी इस तो गया है जी पर निंदा उस्तत नह जाके कंचन लुख समानो जिड़ा भी कोई उदी निंदा करदा है या उस्तत करदा है उन्यों कोई फरक नहीं पैंदा और लोहे नू और सुनने नू बराबर समझदा है हरक सोगते रहे अतीता जोगी ताहे बखानो जड़ा खुशी दे वे लेवी और दुख वे लेवी सारे टाइमा दे उत्ते बराबर ही मन उदा रहनदा है ओ कोई ज्यादा दुखी नहीं हो जानदा और उस टाइम से ज़्यादा खुश नहीं हो जानता ओही असली जोगी है ओही असली जोगी तुसी समझो चंचल मन देह दिसको तावत अचल जाहे ठहरानो अब मन जड़ा बड़ा चंचल है दसापास से अवल दिशावावल कुमदा रंदा रंदा है जिनने अपने मन नू ठेहरा ले आ है रोक ले आ है अचल कर रेा है ओही असली जोगी है कहो नानक एह बिद्ध को जो नर मुकत ताहे तुम मन नानक कह कह रहे हैं कि जिनन वी रस्ता लब लेा है जिस वी ओनुखने इस रस्ता ये रस्ता लब के और एदित चलक प्या है ओनु ही समझो कि असली चीज समझ गया है तो ओन मुक्ति दे रस्ते ते तुर प्या है तनासरी महला नौवा अब मैं कौन उपाओ करो जिह बिद मन को संसा चुके पाउनिद पार तरो हुण मनु हे परमात्मा एदास के मैं केड़ा तरीका करा जिदे नाल के मेरे मन दे जिन्नेवी शाक हन शोबे हन उख खतम हो जान और मैं संसार समुंदर तो पार निकल पावा रहाओ ए रहाओ दी तुकसी जी जनम पाए कच पलो न कीनो ताते अधिक डरो मैं ए जनम पाया है ए जनम जड़ा मिले आ है मनु अच्छे काम करनली मिले आ है ते मैं जिए कोई अच्छा काम नहीं करना हुआ ता मनु होर ज्यादा मेरे अंदर दार जड़े ने आके पनप पैन दे हम मेरे अंदर मन बच करम हर गुण नहीं गाए इह जिय सोच तरो मैं ओई बच्छे वाले काम करी जा रहा है मेरा मन जड़ा है ओई बच्छे वांगुई उल्टे पुल्टे काम ही करी जा रहा है और हरीदे गुण मैं कदी गंदा ही नहीं हा एस तो ही मेरा जिय जड़ा है मन जड़ा है एस सोच के होर डर्दे विच पौँच रहा है गुर्मत सुन कच ग्यान न उपजियो पसू जियो उदर परो मैं गुरू दी गल्वी सुन लई पर सुन के वी मेरे अंदर कोई सोच नहीं मेरे आई कोई ग्यान नहीं आया कोई समझ नहीं आई कि गुरू ने की की आया और किद्दाओं देटे चलना है मैं थे हर टाइम देटे पशू दी तरह जिद्दाओं अपने पेट पर अन्यूई लगगा हुंदा है उससे काम देवेची लगगा हुआ हर किसम दिया दिलालच मू माया दिनाल अपने पेट पर अन्यूई मैं लगगा हुआ कहू नानक प्रभ बिर्द पच्छानों तब हो पतित तरों नानक कहरेने हे परमात्मा तू अपने मुढ कदी मादे जड़ा तेरा हर एक दोते तू दियाल हुना है एही तुझे रखेंगा ताई मनो तू पवित्तर कार सकेंगा और ऐस तू ऐस संसार समंदर तू तू मनो निकाल पाएंगा क्योंकि मैं थे बड़े उल्टे कमादे विच फस्या हुआ हुआ हुन तुसी ऐस देखो ऐस तो बाद गुरू साब ने लॉकिंग सिस्टम वास्ते किस तरह लिखिया है दो पहले अक्षरानदा दो दो दा मतलब जड़ा लास्ट असी शबद है उदे दो तुका है उस तो बाद नेक्स अक्षर लिखिया है चार चार दा मतलब है कि गुरू तेख बहादर जी दे नौमी पात्षाई दे नौमे महले दे चार शबद एस संग्रह विच उचा रहे हैं उस तो अग्य लिखिया है नौ नौ तेरा अठविंजा चार फिर उस तो बाद एंड विच लिखिया है 93 एस ता विर्वा एंजै जी नौ शबद इस तनासरी राग दे विच एस तो पहले पहली पात्षाईदे आ चुके हैं उस तो बाद फिर नौ जो है उत्तीजी पात्षाईदे शबद उचारे हुए एस तनासरी राग विच आ चुके हैं उस तो बाद तेरा नंबर जो लिखिया है तेरां शबद जिड़े ने चौती पाथ शईदे उचारे हुए आए हन फिर उस तबाद फिफ्टी एट लिखिया है फिफ्टी एट पंजवी पाथ शईदे उचारे हुए शबद हन फिर उस तबाद चार लिखिया है जो खुने असी नौमी पाथ शईदे चार पड़े हन ओ उचारे हुए आए हन एना सारे हन दा नौ नौ तेरा अठविंजा चार दा तुसी जड़ टोटल करोगे तो ए नाइन्टी थ्री आएगा टोटल शबद नाइन्टी थ्री हाले तक तनासरी महला तनासरी राग दे विच गुरू साब दे लिखे हुए असी पड़े हम सो ए लौकिंग सिस्टम जड़ा है ए दे बेस दे उत्ते विच कोई भी मिलावट नहीं कार सकता ऐस से मिलावट ना करन दे हिसाब दे नाल ही सानू गुरू साब दी अपनी लिखी हुई असली तुर्टों आई हुई पुवित्र बानी जड़ी है सानू मिली है जदे उत्ते साड़ा चलना ज़रूरी है ए दे विच कोई मिलावट नहीं है ए लौकिंग सिस्टम नहीं सारा साड़े गुरू गुरंद साब नू ऐस तरीके दा बना देता कि कोई भी एदे विच छेड़ चाड़ नहीं कर पाया लौका ने बहुत कोश्या किती है पर गुरू गुरंद साब जविच कोई भी छेड़ चाड़ नहीं कर पाया ते सानू बिलकुल ओरिजिनल चीज़ जड़ी गुरू साब ने लिखी सी वो साड़े सामने अज भी है और रेंदी दुनिया तक हमेशा हर एक दे कोड़ रहेगी और यह जो सब तो उच्छी बाणी है जो ओ सारे आदू उन्णा दे फाइदा पुचान दे वास्ते काम आएगी आज लई एनना ही पुलना चुका दे माफी वह गुरुजी का खालसा वह गुरुजी की फते